प्यारे बच्चों, इस टॉपिक में आज हम आपको बताएंगे कि नाउन Gender का पार्ट सेकंड। इसमें क्या है, इसमें बताया जाएगा कि ways of changing gender, ways of changing gender, gender change करने का तरीका, Gender को चेंज करने का तरीका, कैसे उसको मैस्कुलिन से फेमिनिन कैसे बनाया जाता है, मैस्कुलिन Gender से फेमिनिन Gender कैसे बनाया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, समझ लीजिए। जो शब्द आपके सामने लिखे हुए हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको तब तैयार कर लीजिएगा, याद रखिएगा इसको। Ways of changing gender, gender को चेंज करने का तरीके, वेज मीन्स तरीके, विधियां क्या हैं। देखिए, Gender को जो चेंज किया जाता है उसकी तीन विधियां हैं। मैस्कुलिन से फेमिनिन बनाने की जो विधि है वो तीन है। पहले ध्यान समझिएगा। पहला जो विधि है उसमें हम शब्द को इंटायरली बदल देते हैं, पूरा चेंज कर देते हैं, इंटायरली, इंटायरली पूरी तरह से बदल करके हम क्या करते हैं, पूरी तरह से बदल देते हैं और फेमिनिन Gender बनाते हैं। जैसे हॉर्स है तो हॉर्स का लिख देंगे मेयर, घोड़ी। हॉर्स मीन्स घोड़ा और मेयर मीन्स घोड़ी, M A R E, mare means घोड़ी, पूरी तरह से बदल देंगे। दूसरा क्या है, सफिक्स और प्रीफिक्स। सफिक्स मीन्स प्रत्यय, प्रीफिक्स उपसर्ग। उपसर्ग और प्रत्यय लगाकर हम मैस्कुलिन से फेमिनिन बनाते हैं। और उपसर्ग में जो उपसर्ग होंगे, प्रीफिक्स होंगे, प्रीफिक्स जो होंगे वो ही है, सी है, जैक है, जेनी है, टॉम है, टैबी है, पी है, जैसे पीकॉक है, पी हेन है, इस तरह पी लगाएंगे, ही लगाएंगे, सी लगाएंगे, कॉक लगाएंगे, हेन लगाएंगे, इस तरह प्रीफिक्स से बनाएंगे। सफिक्स में ई डबल एस, सफिक्स में ई डबल एस लगाकर हम मैस्कुलिन से फेमिनिन बनाते हैं। तो आते हैं, कम टू द पॉइंट। देखिए, समझिए कि इंटायरली जो चेंज करेंगे पूरी तरह से वो कैसे बदला जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट है, जो मैं बता दूं बहुत इंपॉर्टेंट है, समझ लीजिए। टेट और सुपर टेट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, रामबाण है, जान लीजिए। एक नंबर दो नंबर तो मिलना ही मिलना है, पक्का मान के चलिए। इसे लिखा बोर, बोर मीन्स होता है सुअर। कौन सा सुअर? बोर, सुअर, मेल, मैस्कुलिन Gender, नर सुअर। तो इसका हो जाएगा सो। क्या हो जाएगा? So, S O W sow. Bore का सो हो जाता है, मादा सुअर हो गई। बोर नर सुअर, सो मादा सुअर। बक, बक, बक हिरन है, नर हिरन, डो हिरनी, मादा, मादा हिरन है हिरनी। कोल्ट, कोल्ट क्या है? घोड़े का नर बच्चा, घोड़े का नर बच्चा कोल्ट। तो कोल्ट का हो जाता है फिली। बहुत ध्यान से सुनिएगा, फिली, फिली होता है फिली। ड्रैक बतख, नर बतख, डक मादा बतख। तो ड्रैक नर और डक मादा। ड्रोन नर मधुमक्खी, drone very very important, drone नर मधुमक्खी, और बी आपका मादा मधुमक्खी। आगे बात समझ में, बी फीमेल है, बी क्या है? फीमेल है, और ड्रोन क्या है? मेल है, तो ड्रोन का बी होता है। हार्ट, हार्ट मीन्स हिरन होता है, तो हार्ट का रो होता है। हार्ट का क्या होता है? Roe, roe, R O E, roe, roe. जब बक आएगा तो डो आप लिखेंगे, जब हार्ट आएगा तो रो लिखेंगे। क्या लिखेंगे? रो। और स्टैग, स्टैग मीन्स बारह सिंघा को हाइंड लिखेंगे, H I N D hind. क्या लिखेंगे? हाइंड। स्टैग का फेमिनिन Gender होता hind, H I N D hind, और H A R T hart का फेमिनिन Gender रो होता, आर ओ ई रो। अब देखिए लॉर्ड जेंटलमैन, लॉर्ड का भी लेडी होता है और जेंटलमैन का भी लेडी होता है। जेंटल वुमन मत लिख दीजिएगा ना, ना गलत हो जाएगा। जेंटल वुमन जहां किए तहां गलत हो जाएगा। Gentleman lady. Ram, R A M ram, ram या वेदर, जो मौसम वाली स्पेलिंग है, W E A T H E R, लेकिन यहां पर भी जो रैम का अर्थ होगा वही वेदर का अर्थ होगा। आर ए एम राम नहीं पढ़ेंगे, R A M ram, ram माने भेड़ा, भेड़ा होता, भेड़ा नर, भेड़ा। और E W E ewe, ewe, ewe means भेड़ी, you means भेड़ी। तो रैम का जो फेमिनिन Gender होगा वो यू होगा। क्या होगा? यू होगा। ये जितने हैं इधर वाले मेल हैं और ये सब क्या है आपके फीमेल हैं, मैस्कुलिन है, ये सब फेमिनिन Gender है। अब देखिए विजार्ड, जादूगर, भूत भी इसको कहते हैं, विजार्ड। तो हो जाएगा witch, W I T C H, माने जादूगरनी या चुड़ैल, विच चुड़ैल। Calf, C A L F calf, calf means बछड़ा, तो हेफर लिखते हैं, बछड़ी मतलब जो गाय का फीमेल, गाय का जो फीमेल बच्चा है उसको हेफर कहेंगे।
फॉक्स लोमड़ी, फॉक्स का हो जाएगा विक्सन, क्या हो जाएगा? विक्सन। अर्ल, अर्ल का हो जाएगा काउंटेस। और गैंडर, गैंडर का गूज, क्या हो जाएगा? गूज, गैंडर का गूज, गैंडर का गूज। लैड में लड़का या छोकरा, तो उसका लैस, लड़की या छोकरी। ड्यूक, ड्यूक का duchess. Hero, heroine. Bride groom माने दुल्हा होता है और ब्राइड मीन्स दुल्हन। विडोअर माने विदुर, विदुर माने जिसका, जिसका, जिसकी पत्नी मर गई हो। विडोअर जिसकी पत्नी मर गई हो विडोअर कहते हैं, और जिसका पति मर गया हो उसको वीडो कहते हैं, वीडो, वीडो। सुल्तान सुल्ताना, सुल्तान सुल्ताना, ध्यान दीजिएगा। तो इसको हमने इंटायरली चेंज किया है, पूरी तरह से बदल दिया है। तो ये सब Gender चेंज करने की विधि है, ध्यान दीजिए। फिर से सुनिए, बोर सो, बक दो, colt filly, drake duck, drone bee, hart hart roe, stag hind, lord gentleman lady, ram ewe, wether ewe, wizard witch, calf heifer, fox vixen, earl countess, gander goose, पक्षी है कलहंस पक्षी, lad lass, duke duchess, hero heroine, bridegroom bride, widower widow, sultan sultana. आ गया समझ में? तो ये सब क्या है, इंटायरली चेंज किए गए हैं। ये आपके मैस्कुलिन Gender है और ये आपके फेमिनिन Gender है। भूलिएगा नहीं, इसको कॉपी में नोट कर लीजिएगा, बहुत ढंग से नोट कर लीजिएगा। अब देखिए, ये आपका एक विदेशी शब्द है, विदेशी शब्द है, ब्यू लिखा, beau, B E A U, beau, beau जिसको कहते हैं छैला, छैला या नारी प्रेमी, नारी का जो प्रेमी है ब्यू, तो उसका जो फेमिनिन Gender होगा बेले होगा, बेले क्या होगा? Belle, B E double L E, belle. ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। जार, इसको पढ़ेंगे jar, C Z A R, jar, jar means रूस के सम्राट, रूस के सम्राट, तो जार तो हो जाए जारीना, क्या होगा? जारीना। ये आपका हो गया फेमिनिन Gender, ये आपका मैस्कुलिन Gender, ब्यू आपका मैस्कुलिन और बेले आपका फेमिनिन। आ गया समझ में? तो ये सब इंटायरली चेंज हुए। अब बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी में से पूछे जाते हैं परीक्षा में, इसी में से पूछे जाते हैं। आर ए एम रैम पढ़ेंगे, रैम मीन्स भेड़ा होता है, उसका फेमिनिन Gender क्या होता है? U, E W E, U, U होता है, ठीक है ना। राम का सीता ना लिख दीजिएगा, यू होता है। अब देखिए ध्यान से, अब कुछ है क्या है प्रीफिक्स।
प्रीफिक्स लगाकर हम मैस्कुलिन से फेमिनिन बना देते हैं। जैसे प्रीफिक्स माने उपसर्ग, प्रीफिक्स माने उपसर्ग, उपसर्ग लगा के कैसे, जैसे ही गोट बकरा, तो ही का सी गोट बकरी, जैक एस गधा, जेनी एस गधी, टॉम कैट नर बिल्ली, टैबी कैट मादा बिल्ली, पीकॉक मोर, पीहेन मोरनी, काक स्पैरो माने मादा गौरैया, सॉरी सॉरी पुरुष गौरैया, गौरैया आइए आपका मादा, तो ये नर हो गया, नर गौरैया मादा गौरैया। Man, man servant, maid servant, नौकर नौकरानी। आ गया समझ में? फिर से सुन लीजिए, he goat, she goat, jack ass, Jenny ass, Tom cat, tabby cat, peacock, peahen, cock sparrow, hen sparrow. Cock sparrow माने नर गौरैया, नर गौरैया और मादा गौरैया। मैन सर्वेंट नौकर नौकरानी। ये तो आपके प्रीफिक्स वाले हो गए, ही लगा, सी लगा, जैक लगा, जेनी लगा, देखिए लगा ना आगे आगे, टॉम लगा, टैबी लगा, पी लगा, तो यहाँ पी भी लगा है, कॉक है, हेन है, मैन है, मेड है, प्रीफिक्स हो गए। अब सफिक्स में क्या है, E double S, E double S, इसके दो नियम है ई डबल एस वाले, ध्यान दीजिएगा। पहला नियम क्या है कि जैसे जो शब्द लिखा है, जो मैस्कुलिन Gender है, उसी में ई डबल एस जोड़कर आप क्या बना सकते हैं, फेमिनिन बना सकते हैं। जैसे लिखा काउंट, काउंट माने होता है सामंत, तो काउंट लिखा है सामंत, तो काउंटेस क्या हो जाएगा, countess, C O U N T E double S, countess. ये लिखा है जाइंट, जाइंट में राक्षस होता है, राक्षस, तो giantess, T E E S double E double S जोड़ दीजिए, जाइंटेस। गार्ड तो गार्डेस, तो गार्डेस में दो डी हो जाएगा, G O double D E double S, ये गार्डेस हो जाएगा। ये एर लिखा, heir, H E I R, heir, heiress, heir माने उत्तराधिकारी होता है, तो ई डबल एस जोड़ दिए, एरेस। होस्ट मेजबान, तो होस्टेस क्या होगा, hostess, H O S T E double S. Priest माने पुजारी या पुरोहित, तो प्रीस्ट में P R I E S T लिखा ना, ई में ई डबल एस जोड़ दीजिए, प्रीस्टेस। जीवेस, ई डबल एस जोड़ दीजिए इसे। लायन लिखा, ई डबल एस जोड़ दीजिए, क्या बन गए आपके फेमिनिन Gender. जीव, जीव माने यहूदी होता है, यहूदी, और जीवेस माने यहूदन, और लायन, लायन लिखा, लायन माने शेर होता है, लायनेस मीन शेरनी हो जाएगा। तो ई डबल एस लगाने का तरीका यह है, ध्यान दीजिए, जो मैस्कुलिन Gender दिए होंगे उसमें ई डबल एस जोड़ देंगे, उसके आगे ऐड कर देंगे, सफिक्स लगा देंगे, आपका बन जाएगा।
काउंट, काउंटेस, जाइंट, जाइंटेस, कुछ नहीं करना, केवल ई डबल एस जोड़ना है। गॉडेस में ध्यान देना है, डबल डी करके, डबल डी करके ई डबल एस लगाना है। Goddess, heiress, hostess, priestess, Jewess, lioness. लेकिन ई डबल एस लगाने का तो पहला नियम हो गया। दूसरा क्या है, ई डबल एस लगाएंगे लेकिन वाबेल को हटाकर, जो वाबेल आएगा लास्ट में, जो लास्ट लेवल में जो वाबेल आएगा उसको वाबेल को हटा देंगे और तब ई डबल एस का प्रयोग करेंगे। जैसे देखिए लिखा है इंपरर, शब्द देखिए इंपरर, इंपरर माने सम्राट होता है ना, E M P E R O R लिखा हुआ है ना। अब क्या करेंगे, जो लास्ट में आपका वाबेल आया है ओ, वाबेल कितने हैं, पांच हैं, ए ई आई ओ यू, पांच वाबेल हैं। जो वाबेल आया है इस वाबेल को हटा देंगे, वाबेल को हटा देंगे। अब जब वाबेल को हटा देंगे तब क्या होगा, देखिए देखिए कैसे बनाएंगे, वाबेल को हटा करके तब ई डबल एस लगाएंगे। जैसे देखिए, जैसे आपका लिखा इंपरर, देखिए ध्यान से, बहुत ध्यान सुनिएगा, E M P E R O R, emperor. अब आपका क्या बनाना है, फेमिनिन बनाना है, तो हो जाएगा ई एम पी, अब ओ हटाएंगे, इस आर को इसके बगल लगा देंगे, ई डबल एस, इंप्रेस। इस ओ को क्या करेंगे, अमिट, ओमिट, इनका हटा देंगे, इसको हटा देंगे, ओ को, ओ हटा देंगे और आर को यहां ले आएंगे, ई डबल एस जोड़ देंगे आगे। इंपरर सम्राट साम्राज्ञी, इंप्रेस। अब ऐसा लिखा tiger, T I G E R, tiger, तो क्या बनेगा, टी आई जी, हो गया। अब देखो आर यहां लगा देंगे, ई डबल एस, टाइग्रेस, हो गया ना। देखो T I G E R है तो इसको वावेल हटा दिए, ई को हटा दिए, आर यहां लग के ई डबल एस जोड़ दिए, टाइगर हो गया। Hunter, H U N, H U N T E R, hunter. अब देखिए क्या हो गया, H U N T E हटा दीजिए, आर लिखिए, ई डबल एस, आ गया समझ, हंट्रेस। फिर देखिए निग्रो, अब क्या करेंगे, N E G R E double S, negress, ये वावेल हट जाएगा, ई डबल एस जोड़ दीजिए। इस-, इसके आगे कोई और लेटर था नहीं इसलिए नहीं लगाया गया। नेक्स्ट देखिए फिर क्या लिखा, पोर्टर। पोर्टर मीन्स क्या होता है, कुली। क्या होता है, कुली। क्या होता है, C double O L I E, कुली होता है। पोर्टर मीन्स क्या होता है, कुली, C double O L I E, कुली। अब देखिए अब पोर्टर है तो लिखेंगे P O R T R E double S, ये हटा देंगे।
इंस्पेक्टर है तो आर यहां लगा देंगे, ई डबल एल इंस्पेक्ट्रेस, देखिए inspectress, inspect T R E double S, inspectress. Governor, governess, देखिए G O V E R N E double S, G O V E R N E double S, governess. आ गया समझ में? तो इतने जो हैं आपके क्या हो गए, ई डबल एस लगाकर बने। इस प्रकार, इस प्रकार Gender चेंज करने का यही तरीका है। लेकिन ध्यान रखिएगा, कुछ मैस्कुलिन Gender में मैन लगा रहता है, दो शब्द हैं, ध्यान रखिएगा, दो शब्द, तो उसका फेमिनिन Gender पर्सन लगा के बनाया जाता है। जैसे शब्द क्या है आपके सामने, शब्द है चेयरमैन और स्पोक्समैन। कौन शब्द है? चेयरमैन और स्पोक्समैन। चेयरमैन, चेयरमैन और स्पोक्समैन, बहुत ध्यान समझिएगा। चेयरमैन अध्यक्ष, स्पोक्समैन वक्ता, जो ऑन बिहाफ ऑफ अदर्स, जो दूसरों के तरफ से बोलता है, प्रवक्ता इसे कहते हैं, प्रवक्ता, उसको वक्ता लिखिए, प्रवक्ता लिखिए, स्पोक्समैन जो दूसरे की तरफ से बोलता है। तो स्पोक्समैन का जब प्लूरल बनाएंगे, अरे सॉरी, जब फेमिनिन Gender बनाएंगे कैसे बनाएंगे? चेयरमैन का जो फेमिनिन Gender होगा वो चेयरपर्सन होता है। ध्यान रखिएगा, चेयर वुमेन मत लिख दीजिएगा ना, दिक्कत हो जाएगी, समस्या हो जाएगी। स्पोक्समैन है तो स्पोक्स पर्सन लिखेंगे। आ गया समझ में? ये ध्यान रखिएगा बस। आज के इस टॉपिक में इतने केवल। अब मैंने अब पूरी कोशिश करके इसको आपको पढ़ा दिया है। अब नेक्स्ट वीडियो में अगला कोई टॉपिक होगा। That's all, thank you.